बहुपद मिथ्या धारणाएं। आज हम देखेंगे बहुपदों से जुड़ी मिथ्या धारणाएं। कुछ उदाहरणों से हमने बहुपदों को अच्छे से जाना। अब चलिए इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करें। दिए हुए व्यंजकों में से कौन सा बहुपद है? दो एक्स वाई, पी क्यू जमा दो, वाई जमा एक्स जमा जेड। उपरोक्त सभी। ए दो एक्स वाई। यदि ऑप्शन ए को ध्यान से देखें तो पाएंगे कि इसमें एक पद है जो कि एक बहुपद भी होगा। जैसा कि हम जानते हैं, वह व्यंजक जिसमें एक या एक से अधिक पद हों, बहुपद यानी Polynomial कहलाता है। बी पी क्यू जमा दो। यदि ऑप्शन बी को ध्यान से देखें तो पाएंगे कि व्यंजक पी क्यू जमा दो के दो पद हैं, इसीलिए ये द्विपद है, तो ये एक बहुपद भी होगा क्योंकि इसमें एक से अधिक पद हैं। सी वाई जमा एक्स जमा जेड। यदि ऑप्शन सी को ध्यान से देखें तो पाएंगे कि व्यंजक y जमा x जमा z के तीन पदों को आपस में जोड़ा गया है, इसलिए ये एक त्रिपद है और इसलिए ये एक बहुपद भी होगा। डी उपरोक्त सभी। जैसा कि हमने देखा कि उपरोक्त सभी विकल्प बहुपद हैं, अतः विकल्प डी इसका सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा त्रिपद बहुपद है? ए वाई की घात तीन, बी तीन यू वी जेड, सी बी जमा पांच जमा दो बी, डी पी की घात दो जमा पांच पी घटा चार। ए वाई की घात तीन। यदि ऑप्शन ए को ध्यान से देखें तो पाएंगे कि इसमें एक पद है, तो ये इसका सही उत्तर नहीं है। बी तीन यू वी जेड, इसमें भी एक पद है और इस प्रकार ये भी सही उत्तर नहीं है।
सी, बी जमा पाँच जमा दो बी। यदि ऑप्शन सी को देखें तो यहाँ पर बी और दो बी तो समान पद है और इसमें दूसरा पद पाँच होगा, इसीलिए ये एक द्विपद है, तो ये भी इसका सही उत्तर नहीं है। डी, पी की घात दो जमा पाँच पी घटा चार। अगर इस ऑप्शन को ध्यान से देखें तो पाएंगे कि यहाँ पर तीन पद हैं, जो कि एक त्रिपद है। अतः विकल्प डी इसका सही उत्तर होगा। आज हमने देखी बहुपदों से जुड़ी मिथ्या धारणाएं। आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएं दूर हुई होंगी और बहुपदों की अच्छी समझ बन गई होगी। धन्यवाद।